हरी मेथी का ये नाश्ता अगर एक बार घर में बना लिया ना तो सारे लोग उंगली चाट चाट खाएंगे और तारीफ़ पे तारीफ़ करेंगे और कुछ ही मिनटों में बन के तैयार होता है। कुछ ही घर घर की चीज़ों से, बची हुई चीज़ों से बन के तैयार होता है और बहुत ही अच्छा और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। यकीन मानिए, एक बार अगर घर में बना लिया है ना ये हरी मेथी का नाश्ता तो सारे नाश्ते भूल जाएंगे और जब भी उनको भूख लगेगी तो यही मांगे। तो यहाँ पे हमने दो प्याज लिया है जिसको हम छील के अच्छे से चॉप कर लेंगे बढ़िया तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में। और साथ में हम दो तीन हरी मिर्च लिया है और आप लोगों को बता दें कि बच्चों के लिए बनाएं तो मिर्ची ना डालें। और यहाँ पे हम चॉप कर लेंगे हरी मिर्च और प्याज। एक बार ज़रूर ये नाश्ता बनाएं घर में, बहुत ही आसान है और बहुत ही मस्त बन के तैयार होता है और कुछ ही मिनटों में बन के तैयार हो जाता है और सारे लोग पसंद करते हैं। और यकीन मानिए अगर एक बार बना लोगे ना तो मुंह से नहीं छूटने वाला, बार बार मन होगा खाने के लिए। यहाँ पे हमने मेथी लिया है जिसको हमने साफ़ कर लिया अच्छे से और काट लिया है। तो देखो हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट के धो लिया है। और साथ में हम लेंगे दो कटोरी आटा। आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं जितना आप बनाना चाहे, जितने लोगों के लिए बनाना चाहे। तो यहाँ पे हम दो कटोरी आटा लिया है। इसमें हमने प्याज, हरी मिर्च कटी हुई डाल देंगे, थोड़े से धनिया डालेंगे, हरी धनिया, और जो हमने मेथी काट के रखा था वो भी डाल देंगे। साथ में स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, थोड़ा से धनिया पाउडर डालेंगे, थोड़े लाल मिर्च पाउडर और थोड़े से हल्दी पाउडर डालेंगे और साथ में हम थोड़े से गरम मसाला डालेंगे और एक चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे, थोड़ा से अजवाइन जो मसल के हम डाल देंगे इसमें, और एक उबला हुआ आलू डालेंगे। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे बड़े तरीक़ों से, हाथ से मसल मसल के। अब हम थोड़े थोड़े पानी डाल के अच्छा सा एक आटा आटा लगाएंगे, जैसे कि हम रोटी का आटा लगाते वैसे हम आटा लगा लेंगे। और यकीन मानिए अगर एक बार ये नाश्ता खा लिया ना तो मज़ा ही आ जाएगा और बहुत ही मस्त बन के तैयार होता है। तो यहाँ पे हमारा आटा लग चुका है। अब हम इसे ढक के पाँच मिनट के लिए रख देंगे, तब तक कि हम दूसरी चीज़ की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पे हम गैस चलाएंगे, साथ में हम कढ़ाई रख देंगे और उसमें तेल डाल के थोड़ा सा गर्म होने देंगे और साथ में हम थोड़े से जीरा डालेंगे और थोड़ी सी राई।
अब हम कटा हुआ हरी मिर्च और प्याज डालेंगे और अच्छे से भून लेंगे इसे। तो यहाँ पे हमारा प्याज का कलर चेंज हो हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ दो टमाटर मीडियम साइज़ का और साथ में हम नमक डाल देंगे थोड़े से, जिससे कि टमाटर गल जाए, अच्छे तरीके से सीज जाए। और अब हम इसमें डालेंगे मसाले, इसमें हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़े से लाल मिर्च और अच्छे से चला के भून लेंगे। एक बार ज़रूर recipe ट्राई करें घर में, बहुत ही मस्त बन के तैयार होता है। अब हम चार उबले हुए आलू जो काट लिया था हमने छील के, वो डाल देंगे और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। दो तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे। साथ में हम गर्म पानी डालेंगे। गर्म पानी डालने से जल्दी से बन के तैयार होता है और एकदम मस्त कलर भी आता है। तो यहाँ पे हम आलू की मेरी सब्ज़ी तैयार है बन के, इसमें उबाल आ चुका है। फिर भी ढक के हम पाँच दस मिनट में, दस मिनट के लिए बनाएँगे। और तो यहाँ पे हमारा सब्ज़ी बन के तैयार हो चुका है। देखो कितना मस्त लग रहा है ना। तो एक बार ज़रूर ये recipe बनाएँ घर में, बहुत ही मस्त बन के तैयार होता है। अब डालेंगे हम कटी हुई धनिया थोड़े से इसमें और अच्छे से चला देंगे। अब हम ढक देंगे इसे और गैस बंद कर देंगे। अब हम पराठों की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पे हमने गैस पे तवा रख दिया गर्म होने के लिए। अब हमारा आटा भी रेडी है पराठा बनाने के लिए। तो एक बार और मसल लेते हैं इसे हाथों से। अब हम छोटी छोटी लोई, छोटी सी लोई लेंगे और एक अच्छे से हाथों से मसल के चकवा बना लेंगे और थोड़ा सा सूखा आटा लगा के हम बेल लेते हैं इसे। आप एक बार ज़रूर बनाएँ ये नाश्ता, बहुत ही मज़ेदार बनता है और बहुत ही मस्त लगता है खाने में, तो बता ही नहीं सकती कितना लाजवाब लगता है। अब हम तवे पे थोड़ा सा घी डालेंगे जिससे कि हमारा पराठा चिपके नहीं। और अब हम सीम आंच पे इसे सेक लेंगे उलट पलट के। आप घर में ये recipe ज़रूर बनाएँ, बहुत ही मस्त, बहुत ही मज़ेदार और बन के तैयार होता है। और बनाओ, खाओ, मज़े करो। और प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। और अब हम घी लगा के सेक लेंगे अच्छे तरीके से।
आप एक बार ज़रूर बनाएँ अपने घरों में और खाएँ, सबको खिलाएँ। और ऐसे ही हम आप लोगों के लिए नए नए recipe लेके आते रहेंगे। और प्लीज़ सपोर्ट करें। और यहाँ पे हमारा पराठा लगभग सिक गया है एक। और आप भी बनाओ और खिलाओ। अब दूसरा पराठे भी हम सेक लेते हैं बढ़िया तरीके से। और याद रखें कि एकदम कम आंच पे सेकें, नहीं तो पराठा कच्चा रह जाएगा, क्योंकि हमने मेथी कच्ची डाल रखा है ना, तो इसको आराम आराम से सेकना होता है, नहीं तो मेथी ज़्यादा कड़वी लगेगी। तो कम आंच पे सेके और अब हम दूसरे पराठे को भी अच्छे से घी लगा के सेक लेंगे। आप चाहे तो तेल लगा के भी सेक सकते हैं, आपकी जो इच्छा हो। तो यहाँ पे हम घी लगा के दोनों तरफ से उलट पलट के सेक लेंगे। और खाओ पियो मज़े करो और हमारे वीडियो देखते रहें। तो यहाँ पे हमारा पराठा सिक गया है। अब हम इसे भी निकाल लेते हैं प्लेट में। तो देखो कितना मस्त लग रहा है ना देखने में, मेथी का मेथी का मरा masala paratha. तो आप भी खाओ बनाओ मज़े करो। अब हम प्लेट लगाते हैं। तो यहाँ पे हमने प्लेट में दो चार खीरा रख दिया है, साथ में हम आलू की ग्रेवी वाली सब्जी और साथ में हमने हम थोड़े से दही लगाएंगे, क्योंकि पराठा दही के बिना अधूरा होता है ना। तो दही में हमने थोड़ा सा नमक डाला और साथ में हम जीरा पाउडर डालेंगे, जो हमने भुना हुआ जीरा पाउडर। और गर्मा गर्म पराठे, मेथी का मसालेदार पराठे, तो हमारी थाली लग के तैयार है। तो खाओ पियो मज़े करो, हमारी वीडियो पूरा देखते रहें और प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें और जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।